विद्यार्थियों, द्वितीय वर्ष कला के विद्यार्थियों के लिए आज हम विश्व की जनजातियों के बारे में पढ़ते हुए उसी क्रम में शुरुआत तो करेंगे हम मसाई जनजाति से। मसाई जनजाति अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी भाग में जो इलाका है, उष्णकटिबंधीय घास क्षेत्र, सवाना का क्षेत्र है वो, वहाँ पर मसाई जनजाति के लोग रहते हैं। काम धंधा इनका है पशुपालन, और ये गाय, भैंस, भेड़, बकरी इनको पालते हैं। इनसे दूध, मांस, खाल प्राप्त करते हैं और इनका जीवन निर्वाह होता है सिर्फ पशुपालन के आधार पर। निवास क्षेत्र देखते हैं इनका, तो ये जो मसाई जनजाति है ये अफ्रीका महाद्वीप के पूर्वी हिस्से में एक डिग्री से पाँच डिग्री दक्षिण अक्षांश के मध्य उष्णकटिबंधीय जलवायु में मिलती है, सवाना घास के इलाके में। और ये घास क्योंकि पशुओं के चरागाह के रूप में काम आती है और इनका भी मुख्य काम धंधा पशुपालन ही है। तो कीनिया, उत्तरी तंजानिया, युगांडा का पूर्वी हिस्सा, इस सारे इलाके में मसाई लोग रहते हैं। और इनका विस्तार अड़तीस हज़ार वर्ग किलोमीटर के एरिया में है। इसमें किलिमंजारो पर्वत के ढाल, केनिया, एलेगन, ये सब चीज़ें सब इसी में आते हैं। भौतिक दशाएं इनकी तो भाई भूमध्य रेखीय उष्ण जलवायु के क्षेत्र में है और वार्षिक औसत तापमान 18 डिग्री से लेकर 30 डिग्री सेल्सियस तक मिलता है और वार्षिक वर्षा है 100 सेंटीमीटर तक। शारीरिक लक्षण देखते हैं इनके, तो मसाई लोग लंबे कद के होते हैं, पैर और हाथ पतले पतले, उंगलियां भी लंबी, त्वचा का रंग हल्का भूरा कत्थई, सिर ऊंचा और पतला, नाक पतली लंबी, होठ हल्के मोटे, बाल लंबे घुंघराले, इस प्रकार के। और भोजन देखते हैं तो भोजन इनका फिर वही जानवरों से ही प्राप्त होगा, दूध और मांस। इनके भोजन में रक्त का प्रमुख स्थान है। ये गाय और बैलों की गर्दन को चमड़े की रस्सी से बांध देते हैं इससे उनकी नसें फूल जाती हैं, फिर नसें में, नसों में धनुष का जो तीर होता है उसको चुभा करके खून निकाल लेते हैं और उस खून को दूध में मिला करके भोजन के रूप में उपयोग लेते हैं। मांस इन्हें भेड़ बकरियों से मिलता है। और अगर कोई जो फ़सलें भी ये उगाते हैं तो उसमें ज्वार, बाजरा और मक्का प्रमुख है। स्त्रियाँ जो है वो कंदमूल इकट्ठा करती हैं। वस्त्र, अब तो वस्त्र इनके चमड़े के बने होते हैं, जो कि शिकार से मिलता है। और चमड़े को मक्खन और चर्बी से चिकना और मुलायम कर लेते हैं। बकरे की चमड़ी से स्त्रियों की ओढ़नी बन जाती है और जंगली जानवरों के चमड़े से योद्धा लोग अपने कपड़े बना लेते हैं। चमड़े से नोकदार टोपी बनाते हैं तो इस प्रकार से, और मोटी खाल से चप्पल बना लेते हैं। घर देखते हैं इनका तो घर, क्योंकि एक जगह से दूसरी जगह घूमते रहते हैं तो घर इनका कोई स्थायी होता नहीं है। चरागाहों में घूमते रहते हैं, लेकिन जहाँ रहते हैं वहाँ झोपड़ी बना लेते हैं। चालीस से लेके पचास परिवार एक जगह रहते हैं और झोपड़ी को ये कहते हैं क्राल। और पशुओं के झोपड़ी बनाने का काम जो स्त्रियाँ करती हैं, और पशुओं को भी एक घेरा सा बना लिया जाता है, बीच में रखते हैं सुरक्षित रखने के चक्कर में। अब व्यवसाय इनका तो मुख्य तो व्यवसाय पशुचारण है, पहले हम बता चुके हैं। पशुपालक जनजाति है, पालतू जानवरों को रखते हैं ये लोग, सुबह चराने ले जाते हैं, शाम तक चराते रहते हैं। और सोमालिया में तो ये ऊँटों को भी पालते हैं, तो ये सवारी के भी काम आता है और बोझा ढोने के भी। सामाजिक संगठन इनका देखें तो सामाजिकता ज़्यादा है, पितृवंशीय हैं, बहिर्विवाही जनजाति है और जाति भेद रक्त भेद सुदृढ़ है। लोहार लोहे के शस्त्र बनाता है, सुनार केवल आभूषण बनाता है। लोहार और सुनार जाति में अन्य मसाई जाति के स्त्री पुरुषों का विवाह नहीं होता और समान वंश और गोत्र में भी विवाह नहीं होता। प्रत्येक जाति का जो गोत्र है वो पिता के गोत्र से निर्धारित होता है। कीनिया में काला बैल वाले और लाल बैल वाले दो गोत्रों के मसाई मिलते हैं। बहुविवाह है, एक युवक एक से अधिक स्त्रियों से के साथ विवाह कर सकता है। और लेकिन यह है कि भाई प्रथम स्त्री की तुलना में दूसरी और तीसरी स्त्री से को कम पशु मिलते हैं, बस ये इसमें फ़र्क हो जाता है। शिक्षा की कमी है और बाहरी दुनिया से तो संपर्क इनका है नहीं।
इस प्रकार से एक धार्मिक नेता इनके बीच में होता है जिसे लैबोन कहते हैं। समाज में सम्मानित होता है वह, और पिता से पुत्र को लैबोन का पद भी मिल जाता है। ये बीमारियों का इलाज भी करता है, जादू टोने से ही करता है, लेकिन इसका भोजन बकरे का जिगर, दूध, शहद ये है। और सामाजिक संगठन तो सुदृढ़ है इनका। अपराधों के मामले में दंड मिलता है जो कोई अपराध करता है तो। दूसरी जनजाति जो हम विश्व की आज जानेंगे वो है बद्दू। ये भी घुमक्कड़ जनजाति है और ने चारागाह और जल प्राप्ति की खोज में एक जगह से दूसरी जगह घूमती रहती है। ये खाना बदोश जनजाति है, मौसम के अनुसार जगह बदलती रहती है और समूह में ये लोग घूमते हैं। निवास स्थान इनका देखें तो अरब प्रायद्वीप के रेगिस्तानी इलाके में, जिसको हमद और नेफद कहा जाता है, वहाँ पर बद्दू ज़्यादा मिलते हैं। और दक्षिण पश्चिमी एशिया में सीरिया के मध्यवर्ती भाग में ये लोग मिलते हैं। शारीरिक लक्षण देखें तो कद इनका ठीक ठाक है 160 से एक सौ सड़सठ सेंटीमीटर के बीच। चेहरा लंबा, नेत्र काले, बाल काले, चमड़ी का रंग पीलापन लिए हुए। और भोजन देखें तो इनका ऊँटनी का दूध है, दूध को कच्चा पीते हैं, दूध से दही, पनीर, मक्खन बनाते हैं। और जो ऊँटनी का खट्टा दूध है उसका उपयोग ये भोजन में करते हैं। इसके अलावा मक्का की रोटी, जौ की रोटी, जानवरों का मांस, इस प्रकार से कहवा इनका प्रमुख पेय पदार्थ है। वस्त्र अगर इनके देखें तो गर्म जलवायु है, सूती वस्त्र सिर्फ पहनते हैं, बहुत ढीले ढाले हल्के। और बद्दू जनजाति के पुरुष जो है सूती कपड़े से बना कुर्ता पहनते हैं, पायजामा पहनते हैं और चोंगा पहनते हैं। सर्दियों में भेड़ की बाल से बनी हुई जैकेट पहनते हैं, टोपी पगड़ी पहनते हैं जिससे धूप से बचें। स्त्रियाँ जो है वे मुलायम और हल्के ढीले ढाले कपड़े पहनती हैं। व्यवसाय इनका है कि पानी की यहाँ कमी है, प्रतिकूल जलवायु है, पशुपालन ही ये लोग कर सकते हैं, वही इनका काम है। ऊँट, भेड़, बकरी, घोड़े, खच्चर ये सारे पालते हैं। ऊँट का महत्व सबसे ज़्यादा है। ऊँट, घोड़े, खच्चर एक जगह से दूसरी जगह <clears throat> सामान लाद करके ले जाने के भी काम आते हैं।
इनसे दूध, बाल, चमड़ा, मांस, ये सब चीज़ें मिल जाती हैं। और ऊँट क्योंकि रेगिस्तानी इलाका है तो ज़्यादा काम में आने वाला जानवर है। अब इनका देखते हैं घर। तो वैसे तो ये घूमते रहते हैं, जहाँ चारा मिल जाता है वहाँ पर टिक जाते हैं कुछ दिन। तो इनका निवास स्थान भी इनके साथ ही चलता है। तो खाल और कपड़े से बने हुए तंबू तंबू लगा कर इनके घर बन जाते हैं। तंबू लगाने का काम स्त्रियाँ करती हैं। पुरुष और बच्चे पालतू पशुओं को चराते हैं। सामाजिक संगठन देखें तो समूह में रहते हैं, पिता का स्थान सर्वोपरि है, पितृ प्रधान समाज है। एक गोत या जाति के तीन चार पीढ़ी के लोग एक साथ रहते हैं और इनका धर्म है इस्लाम। और इस मुखिया, जो मुखिया होते हैं इनके, उनको शेख कहा जाता है। एक आदमी एक से अधिक स्त्रियों के साथ विवाह कर सकता है। किसी के चार चार भी स्त्रियाँ होती हैं। ये लोग अपने सगी बहन के अतिरिक्त किसी भी लड़की से विवाह कर सकते हैं। इस प्रकार से इनका संगठन है। ये वीर होते हैं, युद्ध कौशल में भी पारंगत होते हैं, आक्रमण करते रहते हैं, छापा मार, लूट मार, इस तरह का। लेकिन देखिए इन इलाकों में खाद्यान्नों की कमी है, कठोर परिश्रम करते हैं, ऐसी इनकी स्थिति है। तीसरी है मध्य एशिया में खिर्गिज। ये जो खिर्गिज हैं ये भी पशुपालक हैं, भ्रमणशील हैं। ऐसे इलाकों के रहने वाले हैं जहाँ वर्षा कम होती है, थोड़ी घास को लगाने के लायक ही होती है। ये सर्दियों में लेकिन बर्फ़ गिर जाती है, गर्मियों में थोड़ी सी बारिश होती है। और पशुधन इनका मुख्य कारोबार है। भेड़ बकरी ये लोग पालते हैं और एक जगह से दूसरी जगह घूमते हैं। घर देखें तो इनका तंबू होता है घर, दीवारें इनकी लम, लंबाकार, छत गुंबदाकार होती है। और वस्त्र इनके हैं कि ये लोग एक लंबा चोगा धारण करते हैं, इसे कहते हैं कतान। ये टखनों तक लंबा होता है, गद्देदार कोट होता है और बाहें इनकी चौड़ी, कॉलर संकरा। सर्दियों में ये लोग चमड़े के कपड़े पहनते हैं। ये लोग भेड़, खाद्यान्न, वस्त्र, बर्तनों का ये विनिमय करते हैं। तो इस प्रकार से ये कुछ जनजातियाँ हुई विश्व की, जो कि मानव भूगोल में हमें पढ़नी होती हैं।
इसी प्रकार से अन्य भी जनजातियाँ हैं विश्व में, जो कि हम अगर जानें तो एक छोटी सी सूची देखें तो अबोरिजिन्स ये ऑस्ट्रेलिया के मूल निवासी हैं, एटा ये फिलीपींस के, एनू देखें तो ये जापान के, बंटू देखें तो ये अफ्रीका के भूमध्य रेखीय क्षेत्रों में, और बाटवा देखें तो ये कसाई क्षेत्र अफ्रीका का, फिर बेजा देखें तो ये नील नदी के इलाके के हैं चरवाहे, बर्बर ये उत्तरी अफ्रीका में त्रिपोली के पश्चिम में रहने वाले हैं, और ब्लैक फेलो ये ऑस्ट्रेलिया के आदिवासी हैं। इसी प्रकार से चुकची ये साइबेरिया के चुकची प्रायद्वीप में रहते हैं। कॉसैक्स ये दक्षिण और पूर्वी सीमांत के निवासी हैं। फेल्लाह ये मिस्र के खेतीहर लोग हैं। फुलैनी ये उत्तरी नाइजीरिया के लोग हैं। हान ये चीन के मूल निवासी हैं हान। हैजला ये ब्रिटिश जनजाति के लोग हैं। इनुइट ये उत्तरी अमेरिका के एस्किमो लोग हैं। किक्यूयू ये कीनिया की कृषक जनजाति है। कुबू सुमात्रा की जनजाति है ये। कुर्द ये ईरान, इराक, आर्मीनिया, अजरबैजान यहाँ की पशुपालक जनजाति है। लैप्स ये दक्षिण स्कैंडिनेविया यहाँ के कोला प्रायद्वीप इस इलाके के हैं। फिर है माओरी, ये न्यूजीलैंड के मूल निवासी हैं। फिर डांगा तो ये अंगोला के आसपास के इलाके के हैं। पपुआन पपुआ के मूल निवासी। कुंग तो ये दक्षिण अफ्रीका के लोग। शान ये दक्षिण चीन, असम, म्यांमार के।
स्वाहिली ये जंजीबार और निकटवर्ती तट के लोग और तातार ये साइबेरिया के लोग हैं। टोडा तो ये नीलगिरी पहाड़ियाँ हमारे देश की बात है। उइघर ये तारिम बेसिन के नखलिस्तान के लोग हैं। वेद्दा ये श्रीलंका के निवासी हैं। याकूत ये उत्तरी पूर्वी साइबेरिया के लोग हैं, तुर्की लोग। यांकी ये अमेरिका के न्यू इंग्लैंड के रहने वाले लोग हैं। युमा ये मैक्सिको और कैलिफोर्निया के इंडियन लोग हैं। यूइट ये साइबेरिया और अलास्का के लोग। जुलू ये अफ्रीका में नटाल प्रांत है, वहाँ के लोग हैं। <clears throat> जैमी ये असम और म्यांमार के सीमांत इलाके के जनजातियाँ हैं। तो इस प्रकार से ये विश्व की कुछ जनजातियों के लोग हुए और कहाँ कहाँ वे निवास करते हैं।